नमस्कार किसान भाईयो आधिनी क्यूबा किसान चनल में आपका स्वागत है और यह है आर्वीज बीस चोबिस और इसकी फ्लाबरिंग के स्टेज है तो इसमें जो है वाइट कलर का फूल आता है सफेद फूल आप देख सकते हैं हाइट इसकी अच्छी है काफी अच्छी हाइट है काफी अच्छी ग्रोथ है इसकी और फ्लावरिंग स्टेज पर देख सकते हैं है फ्लावर भी बहुत है इसमें अंदर से भी दिखा देता हूं मैं आपको नीचे से उपर तक बिल्कुल पूल यह फूल है यह देख सकते हैं पत्तों के कराण वह फूल सही से दिखाई नहीं दे रहे हैं यह तो बहुत ही घजब की फ्लावरिंग है इसमें हर जगह सांधार इसकी फ्लावरिंग और मात्र नभे से पिंचन्न दिन की फसल है कि नोसम किसाब से थोड़ो आगे पीछे हो सकता है लेकिन कम दिन की ही फसल जाद लंबी बेराइटी नहीं करीबहन 45 दिन के असपास इसमें फ्लावरिंग स्टेश पर है कुछ किसान भाईयों ने पूछा था किसका फूल किस कलर का आता है तो आप देख सकते हैं सपेद कलर का इसा फूल आता है और घजब की फ्लावरिंग आप देखें मुबाइल में आपको दिखाई भी दे रहा होगा और नीचे से उपर तक ऐसा नहीं है कि सिर्फ उपर उपर है यह देखिए आप नीचे बिल्कुल बोटम से लेकर टॉप तक इसका इसा ही फ्लावरिंग है और हर पोधे में एक जैसा और हैट भी आप देख सकते हैं कमर्स और गुटने के बीच में है इसके हाइट अब यह वेराइटी क्या प्रोडक्शन इस बार देने वाली है वह तो कटाई के बाद ही चलेगा पर यह कह सकते हैं फ्लावरिंग को देखके कि बहुत अच्छा प्रोडक्शन यह देने वाली है और जो भी प्रोडक्शन यह देगी हम वीडियो के माध्यम से किसान भाई तक जानकारी पहुंचाते रहेंगे ताकि किसी दूसरी वेराइटी को बोकर वो घांटे का वेपार नहों हो जाए उनका क्योंकि कोई वेराइटी टेस्ट करने में रिस्क भी रहती है कि अगर वो वेराइटी नहीं हुई तो किसान भाई को बहुत अधिक नुकसान हो सकता है लेकिन जैसे हमने बोई है 20-24 तो उसका क्या प्रोडक्शन रहता है कैसी होती है वो वो सीधी जानकारी अगर आप तक पहुंच जाती हो तो आप बिल्कुल बहुत सकते हैं उसको और सोईन में करीबन 3000 वेराइटी है अगर आप एक एक वेराइटी टेस्ट करी नहीं पाए इसलिए जो अच्छी वेराइटी है जो अच्छा प्रोडक्शन देती है उसकी भरपूर जानकारी के बाद ही आप उसको अपने खेत पर लगाएं ताकि आपको नुक्सान नहों और इसलिए हम वीडियो के माध्धम से हमारी किसान भाई तक जानकारी पहुचाते रहते हैं और भी देख सकते हैं इसलिए वीडियो बनाने का मेरा सिर्फ यह उद्देश से कि किसान भाई तक जानकारी पहुच सके अगर वेराइटी अच्छी है तो भी मैं बताता हूं कि हाँ वेराइटी अच्छी है अच्छा प्रोडक्शन दे रही है और अगर वेराइटी यह RBS 24 अच्छी वेराइटी है ग्रोध अच्छी है फ्लाबरिंग स्टेज भी अच्छी है प्रोडक्शन क्या देती है यह तो कटाई के बाद ही चलेगा इसलिए हमारे चैनल से जुड़े रहें सब्सक्राइब करें और वीडियो को अंत तक देखकर संपूर्ण जानकारी की कलाब उठाएं और जो प्रोडक्शन देगी उसका अगली वीडियो में हम देखेंगे प्रोडक्शन से पहले में एक वीडियो और बनाऊंगा इसकी जो फली है दाने किस प्रकार भारते हैं कितने दाने की फली है इसकी वह सब जानकारी मैं आपको दूंगा और कटाई क समय ही तो देना ही है कि क्या इसका प्रोडक्शन निकलता है क्योंकि फसल अगर अच्छे लगी और प्रोडक्शन कम हो तो अच्छे लगने का कोई मतल़ भी नहीं है इसलिए वीडियो देखने के लिए सबी के सानवाईयों को बहुत बहुत धन्यवाद